Talcott Parsons कौन थे? समाजशास्त्र में उनका योगदान क्या था? जानने के लिए जुड़े रहिए हमारे चैनल Sociology Competitive Study के साथ, जहां आपको मिलेगी सरल भाषा में समाजशास्त्र के हर महत्वपूर्ण विचारक और सिद्धांतों की जानकारी। अगर आप प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी कर रहे हैं या समाजशास्त्र को गहराई से समझना चाहते हैं तो Sociology Competitive Study को अभी सब्सक्राइब करें। Talcott Parsons का जन्म 13 दिसंबर 1902 को अमेरिका के कोलोराडो स्प्रिंग्स में हुआ था। पार्सन्स एक बहुत ही प्रसिद्ध समाजशास्त्री थे जिन्होंने समाजशास्त्र में संरचनात्मक कार्यात्मकता स्ट्रक्चरल फंक्शनलिज्म का सिद्धांत दिया। उनकी शिक्षा में हार्वर्ड यूनिवर्सिटी का महत्वपूर्ण योगदान था, जहां से उन्होंने अपने करियर की शुरुआत की। उनकी सबसे प्रमुख कृति the structure of social action मानी जाती है, जिसमें उन्होंने समाज के विभिन्न हिस्सों के आपसी संबंधों को समझाया। पार्सन्स का मानना था कि समाज एक जटिल संरचना है जिसमें हर अंग का अपना अलग महत्व होता है। लेकिन दुखद रूप से 8 मई 1979 को उनकी मृत्यु हो गई। उनके सिद्धांत और विचार आज भी समाजशास्त्र के क्षेत्र में एक मजबूत आधार के रूप में काम करते हैं। वन संरचनात्मक कार्यात्मकवाद स्ट्रक्चरल फंक्शनलिज्म। पार्सन्स ने कहा कि समाज एक जटिल संरचना है जिसमें हर संस्था जैसे परिवार, शिक्षा, धर्म का अपना एक विशेष काम होता है। हर संस्था समाज को स्थिर और संतुलित बनाए रखने में मदद करती है। सोचिए, अगर इनमें से कोई हिस्सा काम करना बंद कर दे तो क्या होगा? समाज में अस्थिरता आ जाएगी। इसलिए पार्सन्स का कहना था कि समाज का हर हिस्सा एक दूसरे पर निर्भर करता है। एजिल मॉडल। पार्सन्स का सबसे महत्वपूर्ण योगदान एजिल मॉडल है। इसमें चार मुख्य कार्य होते हैं जो किसी भी सामाजिक प्रणाली के टिके रहने के लिए जरूरी होते हैं। अनुकूलन, समाज अपने परिवेश के अनुसार खुद को डालता है। लक्ष्य प्राप्ति, हर समाज के कुछ लक्ष्य होते हैं जिन्हें पूरा करना उसकी प्राथमिकता होती है। एकीकरण, समाज के सभी हिस्सों को एकजुट रखना कितना जरूरी है, ये पार्सन्स ने बताया। अगर एकता नहीं होगी तो समाज टूट जाएगा। नियमबद्धता मेंटेनेंस, समाज को बनाए रखने के लिए उसकी संस्कृति, मानदंडों और मूल्यों को बरकरार रखना कितना महत्वपूर्ण है। इस मॉडल से पार्सन्स हमें समझाते हैं कि समाज एक संतुलित प्रणाली कैसे बना रहता है।
थ्री, संतुलन सिद्धांत। पार्सन्स का मानना था कि समाज हमेशा संतुलन बनाए रखने की कोशिश करता है। अगर किसी हिस्से में समस्या आती है तो समाज खुद को पुनः संतुलित करने की कोशिश करता है। जैसे अगर कोई संस्था कमजोर पड़ती है तो दूसरी संस्थाएं उसकी भरपाई करती हैं। Social action theory. पार्सन्स ने इंसानी क्रियाओं को समझने के लिए एक थ्योरी भी दी। उनका मानना था कि हर व्यक्ति की क्रिया चार महत्वपूर्ण तत्वों पर आधारित होती है। लक्ष्य, गोल। हर इंसान की कोई न कोई मंजिल होती है। माध्यम, मीन्स। उस लक्ष्य को पाने के लिए हमें साधन चाहिए होते हैं। स्थितियां, कंडीशंस। हमारे आसपास की स्थितियां हमारी क्रियाओं को प्रभावित करती हैं। मानदंड, नॉर्म। और सबसे महत्वपूर्ण समाज के नियम और मूल्यों का पालन करना होता है। उनके समाजशास्त्र के सिद्धांत हमारे समाज के हर हिस्से को एक साथ कैसे काम करते हैं, इसे बखूबी दिखाते हैं। वन, सोशल सिस्टम। पार्सन्स के अनुसार समाज एक सिस्टम की तरह काम करता है। जैसे आपके शरीर के अंग मिलकर काम करते हैं, वैसे ही समाज के हिस्से भी आपस में तालमेल बिठाकर चलते हैं। सोचिए, अगर शरीर का कोई हिस्सा काम करना बंद कर दे तो क्या होगा? शरीर की पूरी प्रणाली गड़बड़ा जाएगी। इसी तरह अगर समाज का कोई हिस्सा, जैसे कि शिक्षा, राजनीति या परिवार, अपनी भूमिका सही से निभाना बंद कर दे तो पूरा समाज प्रभावित हो जाएगा। पैटर्न वेरिएबल। पार्सन्स ने यह भी समझाया कि समाज में हमें दो तरह की स्थितियों का सामना करना पड़ता है। व्यक्तिगत संबंध, ये वो संबंध होते हैं जिनमें हम भावनात्मक रूप से जुड़े होते हैं, जैसे परिवार या दोस्त। और फिर होते हैं व्यावसायिक संबंध। ये वे संबंध होते हैं जिनमें हमारा उद्देश्य किसी लक्ष्य को प्राप्त करना होता है, जैसे कामकाजी संबंध। पार्सन्स ने कहा कि समाज इन दोनों प्रकार के संबंधों के बीच संतुलन बनाकर चलता है। सोचिए, अगर आप अपने कामकाजी जीवन में भी व्यक्तिगत भावनाएं मिला देंगे तो क्या होगा? इसलिए समाज में अलग-अलग भूमिकाओं के लिए अलग-अलग पैटर्न की जरूरत होती है। मूल्यों का महत्व। पार्सन्स ने बताया कि समाज में मूल्य और मान मानदंड सबसे महत्वपूर्ण होते हैं। ये मूल्य समाज के हर हिस्से को एक साथ जोड़े रखते हैं। अगर समाज में एक जैसे मूल्य ना हो तो क्या होगा? सब लोग अपनी अपनी दिशा में खींचने लगेंगे और समाज बिखर जाएगा। इसलिए पार्सन्स का मानना था कि साझा मूल्य और मानदंड समाज के स्थायित्व के लिए बेहद जरूरी है। तो आप देख सकते हैं कि टालकोट पार्सन्स का सिद्धांत समाज के हर हिस्से को एक साथ कैसे जोड़कर रखता है।
उनका काम समाज को एक संतुलित और कार्यात्मक इकाई के रूप में समझने में मदद करता है। Talcott Parsons ने समाजशास्त्र को एक नई दिशा दी और उनके विचार आज भी प्रासंगिक है। उनका जीवन और कार्य हमें समाज की संरचना को बेहतर समझने में मदद करता है। अगर आपको ऐसे ही महत्वपूर्ण समाजशास्त्रीय विचार जानने हैं और प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए तैयारी कर रहे हैं तो जरूर देखें हमारा चैनल Sociology Competitive Study. यहां पर आपको मिलेगी पूरी जानकारी सरल भाषा में। तो अभी सब्सक्राइब करें और जुड़े रहें।